क्या आपको पता है, पाकिस्तान के संस्थापकों में से एक हिंदू भी था? जी हाँ, हम बात कर रहे हैं जोगेंद्र नाथ मंडल की, जिन्होंने पाकिस्तान आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और पाकिस्तान के पहले कानून मंत्री बने। उन्नीस के प्रांतीय चुनाव से अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत करने वाले मंडल ने बंगाल प्रांत की सीट पर निर्दलीय चुनाव लड़ते हुए कांग्रेस के प्रतिद्वंदी को हरा दिया था। 1940 के वक्त मुस्लिम लीग की तरफ़ इनका झुकाव होता है और बंगाल की सुहरावर्दी सरकार में इन्हें मंत्री का पद मिल जाता है। यही नहीं, ये डॉक्टर अंबेडकर के फॉलोअर भी थे और अंबेडकर ने इन्हीं के साथ मिलकर बंगाल में शेड्यूल कास्ट फेडरेशन की स्थापना भी की थी। 1946 में जब अंबेडकर बंबई से चुनाव जीतने में कामयाब न हुए तो मंडल ने ही बंगाल से चुनाव जीतने की राह आसान की। भारत का संविधान बनाने में भी मंडल का विशेष योगदान रहा। 1946 के बंगाल दंगों के समय मंडल ने ईस्ट बंगाल के दलितों से मुस्लिमों के खिलाफ कोई विरोध न करने को कहा। मंडल ने दलितों से कहा कि हिंदू जाति से दलितों की तरह मुस्लिम भी दबाए गए हैं। दलित मुस्लिमों के साथ बहुत अच्छे से रह सकते हैं, बजाय हिंदुओं के, इसलिए मुस्लिम लीग को सपोर्ट करो। लेकिन यही मंडल जो पाकिस्तान के पहले कानून मंत्री बने, तीन साल के भीतर ही पाकिस्तान की हकीकत समझ गए और मंत्री पद से ये कहते हुए त्यागपत्र दे दिया कि पाकिस्तान में अल्पसंख्यकों और दलितों के साथ मुसलमानों के साथ जो सलूक है वो शर्मनाक है। सितंबर 1948 में जब जिन्ना की मौत होती है, तब मंडल के जय भीम जय मीम के ख्वाब की हकीकत और अधिक साफ़ हो जाती है। पाकिस्तान में हुए दंगों में जब मुसलमानों और पुलिस ने मिलकर दलितों पर अत्याचार किया, मंडल ने इसका पुरजोर विरोध किया। लेकिन हालात बद से बदतर होते चले गए। दलित, हिंदू और अल्पसंख्यकों पर अत्याचार का हवाला देते हुए मंडल अपने पद से इस्तीफा देते हैं और भारत चले आते हैं। अब तक मंडल का सच से सामना हो चुका था और वापस आने के बाद जो शख्स दलितों से हिंदुओं के खिलाफ खड़े होने की बात करता था, वो खुद पूर्वी पाकिस्तान से जान बचा कर आ रहे हिंदू शरणार्थियों के रहने की व्यवस्था करवा रहा था।